आखिर इस रिसे का नाम लेने से क्यों नहीं काटते साप एक बार नागों की माता कद्रू ने किसी बात पर क्रोधित होकर नागों को स्राप दे दिया कि राजा जनमे जय जब सर्प यग्य करेंगे तो उसी में तुम सब भस मोह जाओगे नाग राज वसुगी को जब इस राप के बारे में पता चला तो वो बहुत चिंतित हो गए तब उन्हें एक नाग ने बताया कि मंसा देवी का पुत्र आस्तिक मुने इस सर्प यग्य को पूरा होने से रोक देगा जब राजा जन्मेजे को पता चला कि उनके पिता परिक्षित के मृत्यू तक्षक नाग के काटने से हुई है तो उन्होंने नाग दाय यग्य कराने का निर्ने लिया राजा जन्मेजे ने जब नाग दा यग्य का प्रारम किया तो उसमें छोटे बड़े, वृद्ध और युवा सांपा कर गिरने लगे इस चीज से डर कर तक्षक नाग देवरा जिंदर के यहां जाकर छिप गया जब आस्तिक मुनी को इस यग्य के बारे में पटा चला तो वे यग्ये स्थल पर आये और यग्ये की इस्तूती करने लगे यदेखकर राज जन्मेजे ने उन्हें वरदान देने के लिए बुलाया और दोस्तों आस्तिक मुनी माता मंसा के पुत्र थे तो वीडियो को लाइक करवर कमेंट्स में जाए मां मंसा लिखना ना भूले